Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने कस्टम लेआउट जो है वो इम्प्लीमेंट करना है uicollectionview की हेल्प के साथ। और साथ में हम जो है अगर किसी भी आइटम के ऊपर क्लिक करते हैं uicollectionview के अंदर, तो हम जो है वो नेविगेशन प्रोवाइड करेंगे ताकि हम मूवमेंट करवा पाएँ कंट्रोल की, व्यू कंट्रोलर की, from one view controller to another view controller. तो चलिए यहाँ पे मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है सिमुलेटर के अंदर। पहले मैं आपको उसकी वर्किंग बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा कैसे आप बड़े ही ईजी और सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपने iOS devices के लिए Xcode के अंदर जो है Swift की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। बड़ा ही इजी एग्जांपल है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिमुलेटर के अंदर मैंने जो फेमस वेब सीरीज़ हैं उनकी जो इमेजेस हैं उनको ग्रिड की फॉर्म के अंदर जो है वो Collection View की हेल्प के साथ डिस्प्ले करवाया हुआ है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अगर मैं किसी भी वेब सीरीज़ को यहाँ पे टच करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं मूवमेंट जो है वो नेक्स्ट व्यू कंट्रोलर की तरफ जाता है। और यहाँ पे मैं नेविगेशन के थ्रू फिर से बैक आता हूँ और फिर से किसी और वेब सीरीज़ के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं किस तरीके से ये जो मूवमेंट है वो निकल के आ रहा है। जो हमारा मेन व्यू कंट्रोलर है वो सेकंड व्यू कंट्रोलर को जो वेब सीरीज़ का नेम है और साथ में उसकी जो इमेज है वो पास कर रहा है, ताकि जो होम व्यू कंट्रोलर है उस पर्टिकुलर वेब सीरीज़ की जो इमेज है उसको डिस्प्ले करवा पाए। तो चलिए ये हमारी आज की एग्जांपल, बड़ी ही इम्पॉर्टेंट एग्जांपल है और बड़ी ही इजी वे के साथ हम आपको जो है वो टीच करवाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं थ्योरेटिकल थ्योरी के अकॉर्डिंग मैं अगर आपको थोड़ा सा ओवरव्यू इस एग्जांपल का बताऊं तो आपको किन टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए वो यहाँ पे आप देखेंगे। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि uicollectionview जो क्लास है वो बेसिकली iOS के अंदर बिल्ट इन क्लास है, जिसकी हेल्प के साथ आप ordered collection of data items को जो है वो मैनेज कर सकते हैं और उन्हें एक कस्टमाइजेबल लेआउट के अंदर जो है वो प्रेजेंट कर सकते हैं। तो काफ़ी एक फ्लेक्सिबल वे है जब भी आपने कंटेंट को जो है वो प्रेजेंट करना है यूज़र को। जैसे आपको टेबल व्यू के अंदर किसी डेटा सोर्स से डेटा लेके उसको डिस्प्ले करवाना पड़ता है टेबल व्यू के अंदर, उसी तरीके से आप Collection View के लिए भी जो है वो इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं। आपको किसी ना किसी डेटा सोर्स से डेटा लेके आना है और उसे डिस्प्ले करवाना है as a combination of cell layout and supplementary view. तो चलिए अगर आप कहीं पे भी ग्रिड की फॉर्म के अंदर डेटा को डिस्प्ले करवाना चाहते हैं या फिर कस्टम लेआउट के अंदर अपने डिज़ाइन को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट जो ऑप्शन है iOS के अंदर वो है uicollectionview. तो चलिए अब हम देखेंगे कि इस एग्जाम्पल को हमने प्रैक्टिकली कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो सबसे पहले इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ और इस पूरे प्रोजेक्ट को हम क्लोज़ कर देते हैं एक नए प्रोजेक्ट के साथ साथ शुरुआत से यहाँ पे जो है वो क्रिएट करेंगे न्यू यहाँ पे प्रोजेक्ट। और फ्रेंड्स यहाँ पे अब हमने सिंगल व्यू ऐप को सिलेक्ट रहने देना है बाय डिफ़ॉल्ट जो सिलेक्टेड है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब आपने यहाँ पे कोई भी आज की एग्जांपल के बारे में जो नेम है वो प्रोवाइड करना है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ UI collection view web series example. तो चलिए बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे आज की एग्जांपल के लिए वो है स्विफ्ट। अब मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो अब हमने कहीं पे भी एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट कर लेना है ताकि सारा प्रोजेक्ट जो है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे जो जितना नंबर है हमारी एग्जांपल है 96 UI collection view custom layout. तो चलिए यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं और अब हम इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स Students यहाँ पे मेरा जो प्रोजेक्ट है वो बन चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो मेरा स्विफ्ट का वर्जन है वो है swift 5, और अगर मैं आपको XCode का यहाँ पे वर्जन दिखाऊं तो आप देख पाएंगे XCode का जो वर्जन है वो है 10.2.1। तो यो मेरे पास लैपटॉप है, ये है मैकबुक एयर। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सबसे पहला काम आपने क्या करना है, आपके पास जो आपने वेब सीरीज़ की जो इमेजेस डिस्प्ले करवानी है इस एग्जांपल के अंदर, वो आपको कहीं ना कहीं इंटरनेट से डाउनलोड करनी पड़ेगी। और यहाँ पे मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब पे वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हम डायरेक्टली जो है हमें ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपकी प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंचा पाएँ। तो चलिए यहाँ पे आ, मेरे पास जो इमेजेस हैं वो मैंने पहले से ही यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई है इंटरनेट से, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख लेते हैं वेब सीरीज़ की इमेजेस। तो यहाँ पे जो इमेजेस हैं वो पहले से ही एक फ़ोल्डर के अंदर हमने जो है वो डाउनलोड करके जो है वो रखी हुई हैं। तो इस तरीके से मेरी इमेजेस हैं और अगर मैं इनके डायमेंशन आपको दिखाऊं तो मैं वो भी दिखा देता हूं। तो हर एक इमेज की जो डायमेंशन है वो मैंने पहले से ही जो है वो यहाँ पे 400 बाय 400 कहने का मतलब विड्थ भी 400 और हाइट भी 400 पहले से ही सेट करके रखी हुई है। तो चलिए इन सारी इमेजेस को करना क्या है, इन सारी इमेजेस को आपने कॉपी करना है और इनको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज़ कर देता हूँ। अब आपने इन सारी इमेजेस को इस तरीके से माउस की हेल्प के साथ जो है वो सिलेक्ट करना है और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है असेस फोल्डर के अंदर ऐप आइकॉन के नीचे। तो अब आप देख पा रहे हैं मेरी जो इमेजेस हैं वो यहाँ पे इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो आ चुकी हैं। तो चलिए अब हमने करना क्या है, अब हमने यहाँ पे जो है कोडिंग की कोडिंग करने से पहले जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे रेडी करना है। तो बड़ा ही इजी है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस यहाँ पे रेडी करना। सबसे पहले यहाँ पे आपने इसको सिलेक्ट करना है, इस स्टोरी बोर्ड को, व्यू को सिलेक्ट करेंगे और एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे जो बैकग्राउंड कलर है वो आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑरेंज कलर जो है वो सेट कर देता हूँ। अब आपने करना क्या है, अब आपने यहाँ पे लाइब्रेरी का जो आइकॉन है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे Collection View को जो है वो आपने सर्च करने की कोशिश करनी है और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। तो चलिए अब हम इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो लेआउट कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो सेट करेंगे। तो मैं चारों साइडों पे जो है वो ज़ीरो ज़ीरो जो है वो ऐड कर देता हूँ ताकि ये जो UicollectionView है ये पूरी की पूरी जो स्क्रीन है उसको कवर अप कर पाए। तो मैं ऐड कर देता हूँ एज ए कंस्ट्रेंट। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास Collection View जो है वो पूरी की पूरी स्क्रीन जो है वो कवर अप कर चुका है। अब आपने एक दो कॉन्फ़िगरेशंस जो हैं वो यहाँ पे करनी है। सबसे पहले Collection View को सिलेक्ट कीजिए, साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर जाइए और यहाँ पे जो सेल का साइज़ है वो आपने करना है 200 बाय 200। और अब आपने एक और सेटिंग यहाँ पे करनी है, मिनिमम स्पेसिंग आपने करनी है ज़ीरो, लाइन स्पेसिंग भी आपने करनी है ज़ीरो और बाकी जो सेक्शन इंसेट है वो आपने चारों साइडों पे ज़ीरो ज़ीरो जो है वो रहने देना है। अब आप Collection View Cell को सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे जो इसका कस्टम साइज़ है वो प्रोवाइड कीजिए 200 बाय 200। तो अब हमारे पास यहाँ पे जो आ, सेल है वो बन चुका है। अब आप चाहें तो एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद इस सेल का जो आइडेंटिफायर का नेम है सेल, वो भी यहाँ पे कोई भी नेम जो है वो आप दे सकते हैं, बस आपको सेम नेम जो है वो कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। अब चलिए यहाँ पे लाइब्रेरी के थ्रू जो है हम एक इमेज को जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। इस इमेज व्यू को जो है हम इस सेल के अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और अब हमने इस इमेज व्यू की जो हाइट और विड्थ जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। तो विड्थ मैं दे देता हूँ 150 और हाइट भी दे देता हूँ 150। तो चलिए इसे आप जो है थोड़ा सा सेंटर में कर दें, वर्टिकली इन सेंटर।
सॉरी वर्टिकल नहीं, हॉरिजेंटल इन सेंटर कर दें। और अब हमने इसके ऊपर जो एक बाय डिफ़ॉल्ट एक इमेज जो है वो लगा के देख लेनी है, कोई भी एक इमेज लगा के देख लें और इसको स्केल टू फिल कर दें कंटेंट मोड। तो चलिए इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो भी हमने सेट करने हैं। तो यहाँ से आप ऐड मिसिंग कंस्ट्रेंट इस तरीके से जो है वो ऐड करवा सकते हैं। अब हमने लाइब्रेरी के थ्रू ही एक लेबल को जो है वो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है ताकि हम आ, जो वेब सीरीज़ का जो नेम है उसको डिस्प्ले करवा पाएँ। चलिए इसको मैं आ, इसकी विड्थ जो है वो इंक्रीज़ कर देता हूँ और इसको जो अलाइन है वो सेंटर में कर देते हैं। और अब हमने आ, आप चाहें तो फॉन्ट के अंदर जो चेंजेस हैं वो आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्टाइल जो है इसका बोल्ड कर देता हूँ और डन कर देता हूँ। तो चलिए अब इसके भी जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो आप इसी तरीके से ऐड मिसिंग कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस लेबल का जो डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट है वो यहाँ पे आप एंटर करके देख लें कि बिल्कुल ठीक जो है वो डिस्प्ले हो रहा है। चलिए इस तरीके से कुछ नेम जो है वो मेरा निकल के आया है। तो अब हमने जो आगे जो फर्दर डेवलप करना है वो करना है हमने इस सेल के लिए जो custom UI collection view cell class है वो क्रिएट करनी है। तो वो बड़ा ही इजी है, उसके लिए इसके ऊपर क्लिक कीजिए, न्यू फाइल पे क्लिक कीजिए। अब आपने यहाँ पे जो कोकोआ टच क्लास है वो ऐड करनी है, नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। और अब आपने यहाँ पे जो सुपर क्लास है वो यहाँ पे करनी है UI collection view cell class. तो यहाँ पे UI collection view cell class कर देता हूँ और ऊपर आप कोई भी क्लास का जो नेम है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई Collection View Cell. तो इस तरीके से क्लास का जो नेम है वो रख देते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और अब आपने इस क्लास को जो है वो क्रिएट करना है। तो चलिए यहाँ पे मेरी जो कस्टम क्लास है वो बन चुकी है। अब हमने इसको कॉन्फ़िगर करना है Collection View Cell के साथ ताकि हम जो आईबी आउटलेट्स हैं यूआई एलिमेंट्स के वो क्रिएट कर पाएँ। हेलो, तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम जो आईबी आउटलेट है Collection View Cell का वो हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं और बाकी विंडोज़ को हम यहाँ पे हाइड कर देते हैं। और अब हमने यहाँ पे जो ऑटोमेटिक में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं व्यू कंट्रोलर डिस्प्ले हो रहा है, तो इसकी जगह पे हमने मैनुअल के थ्रू जो है यहाँ पे माई Collection View Cell जो है वो यहाँ पे आ, हम जो है वो ओपन करेंगे। अब हमने जो आईबी आउटलेट है इस इमेज का और साथ में जो इस आ, लेबल का जो है वो क्रिएट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं क्या हमारा यहाँ पे जो कस्टम क्लास है वो सेल के साथ अटैच है, तो उसके लिए यहाँ पे सेल को सिलेक्ट करेंगे और आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे हम जो नई जो क्लास हमने क्रिएट की है उसको यहाँ पे टाइप करने की कोशिश करेंगे और ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल होगा। और अब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। तो चलिए जो कस्टम क्लास थी वो सेल के साथ अटैच हो चुकी है। अब हम दोबारा से उसी तरीके से असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं और इन दोनों इमेज और साथ में जो लेबल है इसका जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करते हैं। कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है माई Collection View Cell क्लास के ऊपर। और अब हम यहाँ पे लिखेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे आईबी आउटलेट का जो नेम है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई इमेज और इसको कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने यहाँ पे जो है इस लेबल का भी जो आईबी आउटलेट है उसी तरीके से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और इसे नेम देना है माई लेबल। तो चलिए इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। तो अब आप देख पा रहे हैं मैंने जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट कर दिए हैं। अब हम उसी तरीके से फिर से स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं। बाकी विंडोज़ को मैं यहाँ पे अनहाइड कर देता हूँ। अब हमने यहाँ पे इस माई Collection View क्लास को जो है वो एक बार सेव करना है और अब हम जो क्लास क्रिएट करने जा रहे हैं वो बेसिकली हम डेटा सोर्स के लिए क्रिएट करेंगे। डेटा सोर्स के लिए एक क्लास क्रिएट करेंगे जिसके दो एट्रीब्यूट्स होंगे। एक होगा आपका इमेज को सेव करेगा और एक होगा आपका जो इमेज का नेम है उसको जो है वो सेव करेगा। तो चलिए यहाँ पे न्यू फाइल करते हैं और अब आपने यहाँ पे स्विफ्ट फाइल को सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और चलिए यहाँ पे जो स्विफ्ट फाइल का नेम है वो आप कोई भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पे रख देता हूँ वेब सीरीज़ और इसे क्रिएट कर देते हैं। अब हम यहाँ पे एक क्लास जो है वो क्रिएट करेंगे, तो उसी नेम से मैं यहाँ पे क्लास क्रिएट कर देता हूँ वेब सीरीज़। और चलिए अब मैंने यहाँ पे लिखना है, एक वेरिएबल यूज़ करना है सीरीज़ नेम और इसी तरीके से वेरिएबल सीरीज़ इमेज और इसको एज ए स्ट्रिंग जो है वो यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं। अब हमने क्योंकि क्लास क्रिएट की है, इसका एक इनिशियलाइज़र जो है वो हमें क्रिएट करना पड़ेगा। मैं साइड वाली विंडोज़ को यहाँ पे हाइड कर देता हूँ और यहाँ पे इनिशियलाइज़र जो है अब हम क्रिएट करेंगे। तो इसको दो पैरामीटर्स जो है वो पास करने हैं। पहला पैरामीटर स्ट्रिंग टाइप का होगा और दूसरा जो पैरामीटर है वो भी स्ट्रिंग टाइप टाइप का जो है वो यहाँ पे निकल के आएगा। और अब हमने एक्चुअल वेरिएबल को जो है पैरामीटर्स के साथ जो है वो सेट करना है और यहाँ पे अब हम लिखेंगे एस नेम और इसी तरीके से series image equal to S image.
तो चलिए हमारा जो इनिशियलाइज़र है वो यहाँ पे बन चुका है। आ, इसको एक बार आ, सेव करते हैं। तो अब हमने जो कोडिंग करनी है वो करनी है व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर। तो उससे पहले हम जो अपने Collection View के डेलीगेट और डेटा सोर्स जो हैं वो सेट कर लेते हैं। तो उसके लिए इसको सिलेक्ट करेंगे Collection View को और कंट्रोल की को प्रेस करते हुए उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे व्यू कंट्रोलर के ऊपर। सबसे पहले डेटा सोर्स और उसके बाद में फिर से इसी तरीके से कंट्रोल की को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और डेलीगेट जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। अब हम व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर चलते हैं और अब हमने जो कोडिंग है वो यहाँ पे करनी है। कोडिंग करने से पहले जो आई बी आउटलेट जो इस Collection View का आई बी आउटलेट है वो क्रिएट कर लेते हैं। तो उसी तरीके से असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं। बाकी साइड वाली विंडोज़ को मैं हाइड कर देता हूँ। और अब हमने मैनुअल के थ्रू जो है वो यहाँ पे व्यू कंट्रोलर क्लास को ओपन करना है और यहाँ पे अब हम इस Collection View का आई बी आउटलेट से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे नेम रखेंगे माई Collection View. तो चलिए इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने उसी तरीके से फिर से व्यू कंट्रोल <coughs> व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर जाना है और यहाँ पे स्टैंडर्ड एडिटर के थ्रू जो है वो हम आ, अपनी कोडिंग जो है वो कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एक आ, जो एरे है वो क्रिएट करते हैं। एरे किस टाइप की हमने यहाँ पे रखनी है, जो हमने वेब सीरीज़ नाम की क्लास क्रिएट की थी उस टाइप की एरे जो ब्लैंक एरे है वो हमने यहाँ पे जो है वो क्रिएट करनी है। तो चलिए यहाँ पे ब्लैंक एरे जो है वो क्रिएट हो चुकी है। अब हमने यहाँ पे एक मेथड जो है वो डिफाइन करना है ताकि हम जो हमारी ब्लैंक एरे है उसके अंदर जो डेटा है वो फिल करवा पाएँ। तो यहाँ पे एक फंक्शन मैं क्रिएट करता हूँ फिल डेटा। और अब हमने करना क्या है, यहाँ पे लेट वेब सीरीज वन एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। किस टाइप का होगा, जो हमने वेब सीरीज नाम की क्लास क्रिएट की थी उस टाइप का होगा। एस नेम के अंदर हमने जो आ, अपनी वेब सीरीज़ का जो नेम है वो यहाँ पे टाइप करना है और एस इमेज के अंदर जो इमेज का नेम एक्चुअल में यहाँ पे होगा वो नेम हम लिखेंगे। जैसे यहाँ पे आश्रम है तो हमने सेम उसी आ, आ, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सेम उसी करैक्टर्स के साथ जो है वो हमने यहाँ पे टाइप करना है। कोई मिसमैच नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपकी जो इमेज है वो डिस्प्ले नहीं हो, हो पाएगी, नहीं होगी, डिस्प्ले नहीं होगी। तो इसको मैं एक बार फिर से यहाँ पे कर देता हूँ।
आश्रम। और अब हम यहाँ पे जो है इसको जो हमारी ब्लैंक एरे हमने क्रिएट की थी, ऊपर दिखा देता हूँ आपको सीरीज़ लिस्ट, इसको अब हम जो है इसके अंदर जो है वो हम अपेंड करेंगे इस ऑब्जेक्ट को। तो चलिए यहाँ पे वेब सीरीज़ वन नाम का जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे ऐड कर देते हैं। अब हमने इसी तरीके से बाकी जो वेब सीरीज़ के नेम्स हैं और उनकी इमेजेस के नेम है वो यहाँ पे हमने जो है वो टाइप करने हैं। तो मैंने पहले से ही कॉपी करके रखा हुआ है सारा डेटा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको कॉपी पेस्ट जो है वो कर देता हूँ। आप देख पा रहे हैं मैंने जितनी भी वेब सीरीज़ के रिलेटेड जो डेटा था वो यहाँ पे जो है इस तरीके से जो है वो आ, अपनी जो ब्लैंक एरे थी यहाँ पे आ, सीरीज़ लिस्ट, तो इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं डब्ल्यू और यहाँ पे कर देते हैं सीरीज़, ताकि मुझे सारा जो चेंज है वो ना करना पड़े। तो यहाँ पे भी मैं डब्ल्यू सीरीज़ लिस्ट इस तरीके से मैं इसको सेव करता हूँ ताकि मेरी जो एरर्स हैं वो यहाँ से रिमूव हो जाए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बिल्कुल ठीक है अब। तो इस तरीके से मैंने जो एक फिल डेटा जो नाम का फंक्शन है उसको इम्प्लीमेंट कर दिया है। तो चलिए अब हमने यहाँ पे इस फिल डेटा जो हमारा मेथड था इसको व्यू डिड लोड के अंदर जो है वो कॉल करना है। तो यहाँ पे मैं व्यू डिड लोड के अंदर फिल डेटा जो मेथड है वो यहाँ पे जो है वो लिख देता हूँ। तो चलिए अब हमने Collection View को जो है वो इम्प्लीमेंट करना है। तो Collection View को इम्प्लीमेंट करना बड़ा ही ईजी है। तो उसके लिए यहाँ पे आ, लिख देते हैं, एक्सटेंशन यूज़ करेंगे व्यू कंट्रोलर और यहाँ पे UI collection view data source, और अब हमने यहाँ पे प्रोटोकॉल यूज़ करना है uicollectionview डेलीगेट, और अब हमने यहाँ पे Flow Layout यूज़ करना है collection view delegate flow layout. तो चलिए अब हमने इसके अंदर जो मेथड्स हैं वो इम्प्लीमेंट करने हैं। तो मैं आपको बता दूं जब भी आपने प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है तो आपको जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने ही पड़ेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही मैं फिक्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो यहाँ पे उनका जो स्केलेटन है वो बन चुका है। हमने इसको जो है वो सबसे पहले जो है वो कोड करना है। तो कोडिंग करने से पहले मैं आपको दिखा दूं, क्योंकि हम एक व्यू कंट्रोलर से दूसरे व्यू कंट्रोलर की तरफ जाना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे एक व्यू कंट्रोलर और ऐड करते हैं। और उससे पहले इसको सिलेक्ट करेंगे और इसके साथ जो नेविगेशन जो कंट्रोलर है वो अटैच कर देंगे, क्योंकि ये नेविगेशन जो है वो हमें ईजिली जो है वो प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं साइड वाले विंडोज़ को जो है वो यहाँ पे हाइड कर देता हूँ। अब आप देखिए इस तरीके से जो मेरे दो जो व्यू कंट्रोलर है वो बन चुके हैं। यहाँ पे एक व्यू कंट्रोलर और ऐड करते हैं।
और इस व्यू कंट्रोलर को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे। और अब हमने इस आ, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आप देख पाएँ। और यहाँ से हमने इसको कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है नए व्यू कंट्रोलर की तरफ और शो पे जो है वो क्लिक करके सेगवे जो है वो एक क्रिएट करना है। तो चलिए सेगवे मेरा यहाँ पे बन चुका है। अब हमने आ, एक क्लास जो है वो और यहाँ पे ऐड करनी है फाइल के थ्रू। कोकोआ टच क्लास ऐड करेंगे और इसका जो सुपर क्लास है वो रखेंगे यू आई व्यू कंट्रोलर और ऊपर जो इसकी आ, जो मेन क्लास का नेम है वो रखेंगे हम होम कंट्रोलर। तो चलिए इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और इसको क्रिएट कर देते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो जो ये नई क्लास हमारी बनी है, इस क्लास को हम जो अपना नया व्यू कंट्रोलर हमने यहाँ पे क्रिएट किया था उसके साथ जो है वो अटैच करते हैं। तो इसको सिलेक्ट करेंगे, आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के थ्रू यहाँ पे जो है वो लिखेंगे होम कंट्रोलर और एंटर प्रेस करेंगे और सेम यहाँ पे जो स्टोरी बोर्ड आईडी है वो इसको प्रोवाइड करेंगे होम। तो चलिए इसको एक बार सेव कर देते हैं, क्योंकि इसी स्टोरी बोर्ड आईडी के थ्रू ही हम जो है नेविगेट करेंगे। जो हमारा स्विफ्ट का कोड होगा उसमें हम जो स्टोरी बोर्ड आईडी है वो यूज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे इसका जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे रेडी करते हैं। तो उसके लिए लाइब्रेरी पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे एक लेबल जो है वो ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो लेबल है वो ऐड कर देता हूँ सबसे पहले, और इस लेबल की जो विड्थ है वो हम यहाँ पे इंक्रीज़ कर देते हैं और इसका जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे मैं बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो चेंज कर देता हूँ और इसको सेंटर में अलाइन कर देता हूँ और इसका जो फॉन्ट है वो आप चाहें तो इंक्रीज़ कर सकते हैं। और अब हम यहाँ पे जो ऐड मिसिंग कंस्ट्रेंट्स हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। तो चलिए अब हम इसी तरीके से एक इमेज व्यू जो है वो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। तो इमेज व्यू को मैंने यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है। अब मैं यहाँ पे इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करूँगा। टॉप से एट ही रहने दें, साइड दोनों साइड में जो ज़ीरो ज़ीरो कर दें और बॉटम में भी ज़ीरो कर दें ताकि इमेज व्यू पूरे के पूरी स्क्रीन को जो है वो कवर अप कर पाए और ऐड एज ए कंस्ट्रेंट जो है वो इसे कर दें। तो चलिए यहाँ पे इमेज का जो कंटेंट है इसको स्केल टू फिल कर दें, आ, रहने दें, एस्पेक्ट फिट ही आप रहने दें इसको। एक बार देख लेता हूँ इसमें क्या दिक्कत है, कोई इमेज जो है वो इसके साथ अटैच करके देख लेते हैं। और आ, इस तरीके से आ, जो इमेज है वो आ चुकी है, मगर इसमें जो आ, जो कंस्ट्रेंट्स है वो प्रॉपरली अप्लाई नहीं हुए हैं। तो इसको एक बार फिर से देख लेते हैं और दोबारा से जो है वो कोशिश करते हैं। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। अब जो है इमेज दोबारा से मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ ताकि इमेज जो है वो यहाँ पे इस तरीके से जो है वो डिस्प्ले हो पाए। तो इसको मैं फिर से कर देता हूँ एट टेन ज़ीरो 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 और इसकी जो हाइट और विड्थ आप रहने दें, उसको एक बार फिर से ऐड करके देखें किस तरीके से ये दिखता है। बिल्कुल ठीक, अब जो है वो मेरी इमेज जो है वो इमेज व्यू जो है वो यहाँ पे आ चुका है। और अब हमने इन दोनों ही आ, आ, जो यूआई एलिमेंट्स हैं उनके जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट करने हैं। तो वो कैसे क्रिएट करने हैं उसके लिए असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं। यहाँ पे बाकी विंडोज़ को मैं हाइड कर देता हूँ। अब आपने जो यहाँ पे मैनुअल के थ्रू जो क्लास यहाँ पे यूज़ करनी है वो करनी है होम कंट्रोलर, और इस होम कंट्रोलर के अंदर आपने इस लेबल का जो आईबी आउटलेट है कंट्रोल की को प्रेस करते हुए क्रिएट करना है, उसका नेम आपने रखना है माई लेबल होम। कोई भी नेम आप रख सकते हैं। अब आपने इसी तरीके से इस इमेज का जो आईबी आउटलेट है कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना और यहाँ पे नेम देना है माई इमेज होम, और इसको भी जो है आपने यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो चलिए बाकी अब मैं स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलता हूँ, बाकी विंडोज़ को अनहाइड कर देता हूँ, इसको एक बार सेव कर देते हैं। अब क्योंकि हम जो मेरा प्रीवियस व्यू कंट्रोलर है उससे इस व्यू कंट्रोलर की तरफ डेटा पास करना चाहते हैं, तो हम डायरेक्टली जो है डेटा पास नहीं कर सकते हैं। तो हमें दो वेरिएबल जो है वो यहाँ पे डिफाइन करने पड़ेंगे डेटा पास करने के लिए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ variable web series name string type का, और इसी तरीके से वेब सीरीज़ इमेज इसको भी मैं ले लेता हूँ स्ट्रिंग टाइप का। और जैसे ही ये एप्लीकेशन जो व्यू कंट्रोलर है ये लोड होगा तो हमने इसके अंदर जो है जो आईबी आउटलेट है हमारे उसका डेटा जो है वो सेट करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे my label home dot text is equal to web series name और my image home dot image equal to U I image के थ्रू उसका नेम्ड पैरामीटर को यूज़ करेंगे और यहाँ पे वेब सीरीज़ इमेज। तो इस तरीके से आपने जो है वो कोड जो है वो करना है। अब हमने जो कोडिंग करनी है वो उसी आ, वापस चलते हैं अपने व्यू कंट्रोलर की तरफ और इसको एक बार सेव कर देते हैं और व्यू कंट्रोलर को यहाँ पे ओपन करते हैं और इसके अंदर जो है वो अब हम कोडिंग जो है वो करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने कोड करना है नंबर ऑफ़ आइटम्स जो हैं वो कितनी होनी चाहिए सेक्शंस के अंदर। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे रिटर्न वेब सीरीज़ लिस्ट के अंदर जितने नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स होंगे उतनी नंबर ऑफ़ आइटम्स जो है वो Collection View के अंदर जो है वो होंगी। अब हमने हर एक Collection View के अंदर हर एक सेल को किस तरीके से क्रिएट करना है उसका कोड यहाँ पे लिखेंगे। सेल फॉर रो एट इस तरीके का जो पैरामीटराइज मेथड है उसको कोड करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे cell equal to my collection view dot D Q reusable cell और यहाँ पे आइडेंटिफायर लिखेंगे सेल और इंडेक्स पाथ और यहाँ पे इसको टाइप कास्ट करेंगे my collection view cell class के अंदर। और अब हमने सेल के थ्रू जो है उसकी माई इमेज जो है उसको सेट करना है।
Image is equal to U I image और यहाँ पे नेम्ड पैरामीटर यूज़ करेंगे और इसको पास करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, डेटा आएगा जो हमारी वेब सीरीज़ की लिस्ट थी उसका कौन सा element index path dot row के थ्रू असेस करेंगे और उसका कौन सा एट्रीब्यूट वो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे सीरीज़ इमेज। और अब हमने इसी तरीके से सेल की जो माई लेबल है उसको सेट करना है, उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को। डेटा कहाँ से आएगा, वेब सीरीज़ में से आएगा, कौन सा एलिमेंट होगा, इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू असेस करेंगे डॉट सीरीज़ नेम। और चलिए अब हमने जो फर्दर कोडिंग करनी है वो करनी है, आ, यहाँ पे देख लेते हैं। जो कॉर्नर है वो थोड़ा सा राउंड करना है इमेज का, तो यहाँ पे लिखेंगे माई इमेज डॉट यहाँ पे लेयर डॉट कॉर्नर रेडियस और यहाँ पे वैल्यू देंगे टेन। तो चलिए यहाँ तक हो गया। हमने अब रिटर्न करना है इस सेल को। तो इस तरीके की जो कोडिंग है वो आपने सेल फॉर रो आइटम एट इस तरीके का मेथड जो है उसके अंदर करनी है। अब हम चाहते हैं कि जैसे ही यूज़र किसी पर्टिकुलर सेल को सिलेक्ट करे, किसी पर्टिकुलर आइटम को क्लिक करे तो नेविगेट होना चाहिए होम कंट्रोलर की तरफ। तो उसके लिए यहाँ पे कोड लिखेंगे डिड सिलेक्ट. जैसे ही आप लिखेंगे एक मेथड यहाँ पे निकल के आएगा, आपने एंटर प्रेस करना है और इस मेथड को आपने कोड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे home view controller self dot story board ID dot instantiate view controller. इसके अंदर आइडेंटिफायर जो है वो हमने देना है होम, क्योंकि हमने आपको बताया था कि आपने स्टोरी बोर्ड आईडी होम दिया था, इसको होम लिखेंगे और इसको टाइप कास्ट करेंगे होम व्यू कंट्रोलर के अंदर। और चलिए अब हमने जो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जो होम कंट्रोलर के अंदर ये दो वेरिएबल थे इनको आपने सेट करना है यहाँ से। तो सेट कैसे करेंगे वो आप देख लें, इनकी वैल्यू आपने सेट करनी है। तो सबसे पहले होम व्यू कंट्रोलर डॉट यहाँ पे आ, वेब सीरीज़ का जो नेम है वो यहाँ पे सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, डेटा आएगा डब्ल्यू सीरीज़ लिस्ट में से, कौन सा element index path dot row के थ्रू असेस करेंगे, कौन सा एट्रीब्यूट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे सीरीज़ की नेम। और अब आपने इसी तरीके से home view controller dot web series image W series और यहाँ पे index path dot row dot series की इमेज। और चलिए अब हमने नेविगेट करना है, navigation controller पुश व्यू कंट्रोलर यूज़ करेंगे। इसको पास क्या करेंगे, इसको पास करेंगे होम व्यू कंट्रोलर, और यहाँ पे जो एनिमेटेड है वो उसको, उस प्रॉपर्टी को ट्रू करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टूडेंट, यहाँ पे जो कोडिंग है वो मेरी प्रॉपरली हो चुकी है। अब हम इस एप्लीकेशन को रन करते हैं और देखते हैं क्या ये प्रॉपरली वर्क कर पाती है सिमुलेटर के अंदर। तो एक बार इसको मैं जो है वो सेव कर देता हूँ और इसको भी जो है दोबारा से सेव कर देते हैं। अब मैं इसको जो है वो रन करता हूँ और देखते हैं क्या सिमुलेटर के अंदर प्रॉपर आउटपुट जो है वो निकल के आती है। तो मेरी जो ऐप है वो यहाँ पे रन हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे आप देखिए जो डिस्प्ले हो रहा है वो हो रहा है कि दो जो कॉलम है एक रो के अंदर डिस्प्ले हो रहे हैं। तो हमने इनको जो है वो तीन कॉलम करना है। तो वो किस तरीके से करना है उसके लिए यहाँ पे अलग से थोड़ा सा कोड लिखेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा एक्सटेंशन थी उसके अंदर एक मेथड और जो है वो इम्प्लीमेंट करेंगे। वो मेथड हम इम्प्लीमेंट करेंगे रो को तीन कॉलम्स में डिवाइड करने के लिए। तो जैसे ही आप size for row size for item at इस तरीके का मेथड यहाँ पे टाइप करने की कोशिश करेंगे तो इसको एंटर प्रेस करना है और इसके अंदर अब हमने कोडिंग करनी है। तो कोडिंग किस तरीके से करनी है, सबसे पहले लेट साइज इक्वल टू, अब हम Collection View का पूरी जो विड्थ है वो यहाँ पे फ्रेम के थ्रू जो है वो असेस करेंगे, साइज डॉट विड्थ, और इसको हम डिवाइड करेंगे थ्री से। और यहाँ पे अब हम रिटर्न करेंगे इस सी जी साइज़ को, और इसकी वैल्यूज़ किस पे डिपेंड करेंगी, विड्थ भी हम पास करेंगे साइज़ और हाइट भी पास करेंगे साइज़, यहाँ पे साइज़। तो चलिए अब हमारा जो कोड है एक रो को तीन कॉलम्स में डिवाइड करने के लिए वो बिल्कुल रेडी है। इन दो लाइंस से जो हमारी रो है वो दो कॉलम्स में जो है वो डिवाइड होगी। इसको एक बार रन करते हैं और अब देखते हैं आउटपुट किस तरीके से निकल के आती है सिमुलेटर के अंदर। तो आप देख पा रहे हैं कुछ आउटपुट जो है हमारी इस तरीके से निकल के आई है। तो ऊपर जो है वो यहाँ पे आ, आ, जो टाइटल है वो दे देते हैं नेविगेशन आइटम को। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ इसको और यहाँ से जो है वो टाइटल दे देता हूँ फेमस वेब सीरीज़। चलिए इसको सेव करते हैं एक बार फिर से और अब हम इसको दोबारा से रन करते हैं। तो चलिए जैसे ही मैं किसी सेल को यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं नेविगेशन जो है वो नेक्स्ट आइटम की तरफ जो है वो नेक्स्ट व्यू कंट्रोलर की तरफ जाता है। अब मैं यहाँ पे किसी और को सिलेक्ट करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं जो आउटपुट है वो प्रॉपरली यहाँ पे निकल के आई है। फ्रेंड्स Students, अगर आपको आज के एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि किस तरीके से ये एग्जांपल आपने डेवलप करनी है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर एक वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो thanks friends for watching our videos.